नमस्कार दोस्तों मैं कमलदीप सोरान आईटे एलेक्ट्रिकल जोन में आपका स्वागत है आज हम इलूमिनेशन के ओब्जेक्टिव किस्ट नांसोर करेंगे यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ने भूलें आओ तो किस्ट नमबर वन कार्बन का गलनांक बिंदू कितना होता है यानि इसका जो गलनांक बिंदू है कार्बन का कितना होगा तो इसका गलनांक बिंदू हमारा 3500 डिग्री सेल्सियस पे यह इसका गलनांक बिंदू है यह दिये पूछले कार्बन जो फिलामेंट है यो इसको मा तो हमारा हो जाएगा ऐथारा सो डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा अमारे को ताप समान नहीं देना चाहिए यदि हम इसको ज़्यादा ताप मां देंगे तो इसका जो फिलामेंट है जो इसका ये खंडी थोड़ी थोना स्टार्ट हो जाजा जो कार्बन का फिलामेंट है वो खंडी थोना स्टार्ट हो जाता है तो इसमें पूछ रख्या गल्लांक बिंदू तो गल्लांक बिंदू 3500 डिग्री सेल्शियस होता है next question carbon filament lamp किस परकार की रोशनी देता है तो इसने क्या पूछा ये sodium vapor lamp जब start होता है तब ये देता है तो और blue color की जो है ये नहीं होगी इसके अंदर यानि इसमें उपरोक छबी दे रखाए ये भी नहीं होगी और यदि sodium vapor lamp भी यदि 5-10 मिनट बाद यदि पूछते हैं पूरा जलने के बाद तो कैसी रोशनी देता है वो भी पिलेपन रं तो ये प्रकास के लिए यूज नहीं होता ये temperature यानि ताप के लिए यूज किया जाता है इस प्रकार का लेंप को अब पूछलें टंगस्टन का गल्लांक मिंदू एक टंगस्टन जो है ये रोशनी के लिए यूज किया जाता है तो इसका इसका गलनांक मिंदू है इसका यदि पूछ लेते हैं कितने तापमान से अधिक नहीं रखना चीए इसका temperature तो उसमें आ जाएगा 2000 degree Celsius तो next question तो इसमें गलनांक मिंदू क्या हुआ 1400 degree Celsius और कार्बन का कितना था 3500 degree Celsius यह आपको याद रखना पड़ेगा गैस बरा टंगस्टन फिलामेंट में कौन सी गैस होती है तो इसके अंदर कौन सी गैस बढ़ी होती टंगस्टन फिलामेंट जो होता है इसके अंदर आरगन और नाइट्रोजन तो हमारा क्यूशन नाइट्रोजन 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 इसके अंदर नहीं होती है नाइट्रोजन करते है गरेलू उप्योग के लिए गरेलू उप्योग के लिए बल्लब में किस परकार की कैप होती है जो हमारे को कैप पूछ रखी है जो गरेलू हम जो गरों के अंदर जो नॉर्मल लाइट के अंदर यूज़ करते है वो हमारी b22, bc22, bc का मतलब होता है, bionet cap, bc का full form है ये, तो b22 का मतलब क्या है, जो b22 है ना, जो हमारी ये cap होती है, ये हमारी cap होती है, तो इसके बीच का जो difference होता है, वो 22 mm होता है, कितना होता है, 22 mm, sbc क्या है, small bionet cap, ये b15, यानि ये b15 है, तो कितना हो जाएगा, ये b15 mm हो जाएगा, इसका बीच का difference, इस पूछ रहा है, तो ये क्या होगा, इडियम screw, screw की होती है, जो screw type होता है, जो हमारा cap होती है, जो screw type की, ऐसे, ये उसके अंदर होती है, screw type में, कौन से, HP MV lamp में, यूज होती है, तो इसमें, HP MV lamp में पूछ लेते है, तो E27 करना पड़ेगा, हमारी को, ये जो हमारी cap होती है, बलबगी, ये जो होता है, इसके beach का difference है, ये हमारा 22 होता है, ये इसके दो terminal है, इस बलबगे, तो ये हमारे normal घरों के अंदर जो use gap होती है, B22 होती है, तो इसका ये option हो जाएगा C, arc lamp का उप्योग कहां किया जाता है, arc lamp, घरों में, कारखानों में, street light में, cinema projector में, arc lamp का प्रियोग किया जाता है, cinema projector में, ये हमारा option D हो जाएगा, arc lamp में positive, positive carbon electrode कितना प्रकास देता है, तो इसने positive पूछ रखया है, तो 85% देगा, तो option हमारा C हो जाएगा, ये दि negative पूछता है, ये दि negative पूछता है, तो 10% ये परकास देगा, electrode और ये दि positive है, तो 85, और ये दि 5% है न, arc अपने आप देता है, जो अपने आप जो परकास देता है, वो 5% होता है, next question में आते हैं, DC arc lamp में परियोग क्या जाता है, यानि DC arc lamp जोता है, उसके अंदर कौन सा परियोग क्या जाता है, induction क्या जाता है, या self-induction, या blast resistance, या mutual resistance, तो DC supply पूछ रखिए इसने, DC supply में हमारा option C हो जाएगा, blast resistance यूज गया जाता है, ये हमारा blast resistance है, तो ये क्या है, ये हमारी positive electrode है, और ये हमारी negative electrode है, तो यहां तो ये हमारा 10% देगा, और पिछे वाड़ा 7 question में था न, इसमें ये 85% देगा, और ये कहां यूज होते हैं, cinema projector में यूज होते हैं, और search light में प्रियोग किये जाते हैं, arc lamp, next question, कौन सा बलब सीधे filament में से परकास देता है, जो सीधे filament से, filament में से जो परकास देता है, कौन सा है, mercury वैपर लैंप नहीं होता, sodium वैपर लैंप नहीं होता, incandescent lamp होता है, तो ये हमारा C हो जाएगा, incandescent भी दो भागों में बाटा गया, आदार पे बाटा गया है, carbon filament और tungsten filament, एक zero watt का बलब, इसने पूछ रख्या, 0 watt का बलब की खपत कितनी है, यानि कितनी पावर लेता है 0 watt का बलब, तो यदि हम किसी को पढ़ा नहीं होगा, ये सोचेगा 0 watt का है, तो बिल्कुल भी खर्च नहीं लेगा, कोई power नहीं खर्च करेगा, तो कई बार क्या करते हैं, option A कर देंगे, कि भी कोई भी power खर्चन नहीं होता है, ये तो 0 watt का, लेकिन 0 watt का जो बलब होता है, 5 से 10 watt का होता है, ये option हमारा B होगा, और जो हमारा, ये, जो fluorosan tube में पूछ लेते हैं, तो fluorosan tube में हमारी 40 watt की होती है, तो thank you, आज के लिए वीडिय ये इतनी है, next video फिर बढ़ाएंगे हम, ये आप